jharkhand news में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं सुबह से लेकर शाम तक की तमाम बड़ी खबरों को। इससे पहले आप Jharkhand के किस जिले से news को देख रहे हैं, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। साथ ही डेली अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूले। आज का लाइक एम 500 है, उम्मीद करते हैं आप इसे जरूर पूरा करेंगे। राज्यपाल और सीएम ने Jharkhand के लाल शांति भूषण तिर्की को दी श्रद्धांजलि। Jharkhand के लाल शांति भूषण तिर्की का पार्थिव शरीर आज छत्तीसगढ़ से Ranchi पहुंचा। राज्यपाल रमेश बैस और मुख्यमंत्री hemant सोरेन ने Ranchi के धुरवा स्थित सीआरपीएफ 133 बटालियन के Ranchi मुख्यालय में वीर शहीद शांति भूषण तिर्की के पार्थिव शरीर पर पुष्पचक्र अर्पित कर श्रद्धांजलि दी। आपको बता दें कि छत्तीसगढ़ में नक्सली मुठभेड़ में सीआरपीएफ के असिस्टेंट कमांडेंट शांति भूषण तिर्की शहीद हो गए थे। सिमडेगा के बोलबा प्रखंड के कसीरा गोबरी गड्ढा में शांति भूषण तिर्की का पुश्तैनी घर है। यही भूषण तिर्की का जन्म हुआ था। शहीद के पिता स्टीफन तिर्की भी बीएसएफ में थे। Jharkhand में मार्च, अप्रैल व मई में होगा पंचायत चुनाव। राज्य निर्वाचन आयोग ने Jharkhand में पंचायत चुनाव कराने के लिए प्रस्ताव तैयार कर सरकार को भेज दिया है। आयोग ने मार्च, अप्रैल और मई में तिथियों का निर्धारण कर चुनाव कराने का प्रस्ताव दिया। कहा है कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले के मुताबिक ओबीसी आरक्षण पर निर्णय कर राज्य सरकार चुनाव की तिथियां निर्धारित करे। राज्य सरकार द्वारा चुनाव की तिथि तय कर प्रस्ताव आयोग को लौटाया जाएगा। उसके बाद राज्यपाल की अनुमति लेकर आयोग द्वारा चुनाव की अधिसूचना जारी की जाएगी। सुप्रीम कोर्ट के आदेशानुसार पंचायत चुनाव में ट्रिपल टेस्ट के आधार पर ओबीसी आरक्षण का प्रावधान लागू किया जाना है। ट्रिपल टेस्ट नहीं करने पर ओबीसी को आरक्षण दिए बिना केवल एसटी एससी आरक्षण पर ही पंचायत चुनाव कराना होगा। हालांकि किसी भी परिस्थिति में कुल आरक्षण का 50% से ज़्यादा नहीं दिया जाएगा। जमीन विवाद में गैंगस्टर अखिलेश सिंह गिरोह के कन्हैया सिंह समेत आठ अरेस्ट। जमशेदपुर के बागबेड़ा थाना अंतर्गत सिद्धू कानू मैदान के पास 11 फरवरी की रात करीब दस बजकर पैंतालीस मिनट जमीन विवाद को लेकर हुई झड़प और उसके बाद दोनों ओर से हुई फायरिंग के मामले में पुलिस ने अखिलेश सिंह गिरोह के कन्हैया सिंह समेत आठ लोगों को गिरफ्तार कर लिया। इस मामले में थाना में दोनों ओर से केस दर्ज किया गया था। पुलिस ने बड़ी कार्रवाई कर कन्हैया सिंह और अन्य को गिरफ्तार किया है। गिरफ्तार अपराधियों में गैंगस्टर अखिलेश सिंह गिरोह के कन्हैया सिंह, बंटी सिंह, ज्योति प्रकाश, गुड्डू, सुनील शामिल हैं। पतरातू पहुंचे विश्व भर से 680 प्रवासी पक्षी। चारों ओर पहाड़ियों से घिरे पतरातू डैम के प्राकृतिक सौंदर्य में चार चांद लगाने हर वर्ष प्रवासी पक्षियों का झुंड शरद ऋतु में डैम पहुंचते हैं। शनिवार को वाइल्ड लाइफ कंजर्वेशन सोसाइटी के द्वारा पतरातू डैम आए प्रवासी पक्षियों की गणना की गई, जिसमें सोसाइटी के सचिव रमेश कुमार महतो के अलावा Jharkhand के बर्डमैन कहे जाने वाले Pannalal, wildlife photographer Neeraj Pathak, वनरक्षी संतोष कुमार टोपो शामिल थे।
लालू यादव पहुंचे Ranchi. चारा घोटाला मामले में लालू प्रसाद यादव को सीबीआई कोर्ट 15 फरवरी को फैसला सुनाने वाली है। फैसला के दिन लालू प्रसाद यादव और तमाम अभियुक्तों को अदालत में सशरीर उपस्थित रहने को कहा गया है। इसी सिलसिले में लालू प्रसाद यादव अपनी बेटी मीसा भारती के साथ राजधानी Ranchi पहुंच चुके हैं। साथ में कई अन्य नेता भी हैं। उनकी आगवानी के लिए Jharkhand राजद के नेताओं और कार्यकर्ताओं ने जोरदार तैयारी कर रखी थी। लोहरदगा में पुलिस और नक्सली में फिर हुई मुठभेड़। लोहरदगा जिले के उग्रवाद प्रभावित पेसरार थाना क्षेत्र के बुलबुल जंगल के समीप रविवार को एक बार फिर नक्सलियों के साथ पुलिस की मुठभेड़ हुई। नक्सलियों की टोह में निकले सुरक्षा बल के जवानों ने नक्सलियों के काफी करीब पहुंचकर फायरिंग की। हालांकि इस बार भी नक्सली बच निकलने में कामयाब हुए। करीब आधे घंटे तक दोनों ओर से हुई फायरिंग में कोई हताहत नहीं हुआ। मुठभेड़ स्थल बुलबुल नाला बताया जा रहा है। मुठभेड़ के बाद सर्च अभियान में सुरक्षा बलों को नक्सलियों के कई हथियार, कारतूस और नक्सली पिट्ठू भी बरामद किए हैं। Ranchi विश्वविद्यालय ने छात्राओं की सुरक्षा को लेकर लिया बड़ा फैसला। Ranchi यूनिवर्सिटी ने महिलाओं की सुरक्षा को लेकर अहम फैसला लिया है। महिला उत्पीड़न के लगातार सामने आ रहे मामलों के मद्देनजर Ranchi यूनिवर्सिटी 8 मार्च तक महिला हेल्पलाइन नंबर जारी करेगा। इसके लिए सारी कवायदें पूरी कर ली गई है। यह हेल्पलाइन नंबर 24 घंटे एक्टिव रहेगा। बता दें कि विश्वविद्यालय के internal committee women's grievance cell ने 8 मार्च को महिला हेल्पलाइन नंबर जारी करने का निर्णय लिया है। Jharkhand में हुई पक्षियों की गणना। वन एवं पर्यावरण विभाग की पहल पर शुक्रवार को राज्य के विभिन्न जिलों में एशियाई पक्षियों की गणना का कार्य किया गया। Jharkhand राज्य जैव विविधता परिषद द्वारा किए गए एशियाई वाटर बर्ड्स सेंसस 2022 सर्वे के दौरान प्रवासी हिमालय पक्षियों के अलावा मध्य एशिया के कई देशों के पक्षियों की प्रजाति देखी गई। Jharkhand में बनेगा इको टूरिज्म। Jharkhand में इको टूरिज्म को प्रोत्साहित करने के लिए नई योजनाएं बनाई जा रही है। पूर्वी सिंहभूम के दलमा में जंगल ट्रैकिंग, सफारी, बाम्बू हट निर्माण के प्रस्ताव पर फोकस करते हुए इको टूरिज्म को बढ़ावा देने का प्रयास किया जा रहा है। दलमा, डिमना झील, रंकिनी मंदिर, जुबली पार्क, बुरुडीह डैम को एक सर्किट में जोड़ते हुए पर्यटन विकास एवं सौंदर्यीकरण की दिशा में आवश्यक कदम उठाए गए हैं। Jharkhand से बढ़िया था बिहार, वित्त मंत्री। Jharkhand के वित्त एवं खाद्य आपूर्ति मंत्री रामेश्वर उरांव ने कहा है कि बिहार ही बढ़िया था। Jharkhand बनने के बाद शुरू से ही राज्य और जनता के हित में काम नहीं हुआ। मंत्री रामेश्वर उरांव ने पलामू दौरे पर आयोजित एक कार्यक्रम में यह बातें कही। उन्होंने जोर देकर कहा कि Jharkhand में शुरू से जो होना चाहिए था वह काम हुआ नहीं। मंत्री का कहना है कि वे इसके कारण में जाना नहीं चाहते, परंतु बिहार इससे बढ़िया था।
खाद्य आपूर्ति मंत्री ने दावा किया है कि बिहार में सरकार भी बढ़िया होती थी और काम भी बढ़िया होता था। Jharkhand अलग राज्य बन तो गया, लेकिन यहाँ शुरू से अच्छा नहीं हुआ। हम लोग प्रयास कर रहे हैं। डॉक्टर रामेश्वर उरांव पलामू जिला कांग्रेस कार्यालय परिसर में आयोजित जनसंवाद के दौरान यूथ कांग्रेस के कार्यकर्ताओं से बात कर रहे थे।